हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। बात करेंगे ओलंपिक के बारे में, जहाँ पे स्पेन वर्सेस यूएसए के बीच मैच होने वाला है। यार आपने देखा होगा किस तरह से यूएसए दोस्तों दो मैचेस जीते हैं, एक हारा है। सेम टाइप दोस्तों यहाँ पे स्पेन है, दो मैचेस जीता है, एक मैचेस हारा है। ठीक है, तो अभी हम देखने वाले हैं लास्ट गेम क्या रहा था, कौन कौन से प्लेयर्स चले थे, और दोस्तों बात करेंगे dream11 team के बारे में, तो आपको वीडियो पूरा देख लेना है। स्पेन दोस्तों स्लोवेनिया से हारा था, ठीक है। स्पेन बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है। जहां पे दोस्तों डियाज की बात करूं तो डियाज 27 मिनट में 14.4 रिबाउंड, 1 असिस्ट और 3 स्टील। ये दोस्तों डियाज लास्ट गेम में ही स्टार्ट किया था, उससे पहले जो दो गेम था उसमें वो उतना अच्छा खास नहीं खेला था और वो बेंच से खेला था। तो अभी स्टार्टिंग लाइनअप में हमें फोकस करना है कि डीएस आता है या नहीं स्टार्टिंग लाइनअप में, ठीक है। उसका रूडी फर्नांडेज, रूडी फर्नांडेज दोस्तों एक डिफेंडर है। बात की जाए तो पहले दो मैचेस में उतना अच्छा पॉइंट स्कोरिंग उसने नहीं किया था, लेकिन दोस्तों जब यूएसए के खिलाफ यानी कि सॉरी दोस्तों स्पेन के खिलाफ मैच हुआ तब दोस्तों 12 पॉइंट उसने स्कोर किया था। ये आपको ध्यान देने की बात है। मार्क गसोल, मार्क गसोल की बात की जाए तो दोस्तों ये इंप्रूवमेंट ला रहा है अपनी गेम में, 9.6 रिबाउंड 4 असिस्ट स्कोर करके उसने काफ़ी अच्छा काम किया था, लेकिन दोस्तों फिर भी अपनी टीम हार गई, यानी कि दोस्तों उसकी टीम हार गई थी। रुकी रूबियो दोस्तों 24 मिनट ही खेला था, 18.3 रिबाउंड 9 असिस्ट उसने स्कोर किया था। विक्टर क्लेवर की बात करूँ तो विक्टर क्लेवर दोस्तों इस बार फ्लॉप गया था, लेकिन दोस्तों जब विक्टर क्लेवर की बात आती है तो दोस्तों उसने सेकंड लास्ट गेम में दोस्तों देख सकते हो सभी कैटेगरी में पॉइंट अर्जित किए थे। उसके बाद एब्रिनस, एब्रिनस की बात की जाए तो दोस्तों ओ यार बहुत ही बात की जाए तो इस बार तो सिर्फ 6 मिनट ही खेला था, तो इस बार रिस्क भी होने वाला है क्योंकि दोस्तों उसको टाइम नहीं मिला था खेलने के लिए। उसकी जगह दोस्तों सारा का सारा टाइम लूल को और रोड्रिगेज को मिला था। आपके सामने रिजल्ट है, आप देख सकते हो। लेकिन कभी-कभी दोस्तों एब्रिनस को बहुत ही अच्छा टाइम मिलता है, आप देख ले सकते हो। और दोस्तों डीएच की बात करें तो दोस्तों सॉरी दोस्तों वो स्टार्ट तो करता है लेकिन उसको टाइम नहीं मिलता, ठीक है। लेकिन दोस्तों थर्ड गेम में उसको टाइम मिला था, इसकी वजह से वो चमका था, जिसने 14.4 रिबाउंड 1 असिस्ट और 3 स्टील किए थे। बाकी दोस्तों सेकंड, सेकंड लास्ट गेम का स्पेन का रिकॉर्ड है, आप एक बार ज़रूर चेक कर सकते हो। लूल ने 10 पॉइंट स्कोर किया था। पॉल गसोल दोस्तों बेंच से आकर सबसे प्रोडक्टिव परफॉर्मेंस दे रहा है, वो भी कम मिनट में, 9.8 रिबाउंड 2 असिस्ट। और लास्ट गेम में भी पॉल गसोल दोस्तों ओनली 14 मिनट में 8.4 रिबाउंड 1 असिस्ट और 1 ब्लॉक। देखो तो ये अच्छा परफॉर्मेंस है पॉल गसोल का। जहाँ पे यूएसए की बात करें तो यूएसए केविन डुरांट फाइनली चला था, 23.8 रिबाउंड 6 असिस्ट। लिलार्ड, लिलार्ड फ्लॉप हो रहा है दोस्तों। अडबायो की बात करूँ ये भी फ्लॉप हो रहा है। वो हॉलीडे बेस्ट खेल रहा है, ठीक है, चैंपियन है दोस्तों अभी इस सीजन एनबीए का। 11.3 रिबाउंड 2 असिस्ट 1 ब्लॉक और 3 स्टील। जहां पर जैसन तैतम की बात करूँ 23 मिनट में 27.2 रिबाउंड 1 असिस्ट और 2 ब्लॉक। और एक बात बताऊँ कि दोस्तों जब यहाँ पे जो है सब्सटीट्यूट प्लेयर को करते हैं तब दोस्तों यहाँ पे जो है लविन पॉइंट गार्ड सेक्शन में खेलता है, इसकी वजह से दोस्तों उसके 5 असिस्ट है, 13 पॉइंट है और 2 रिबाउंड है।
ठीक है। उसके बाद दोस्तों ड्रीमोन ग्रीन को बैकअप सेंटर के लिए खेला जाता है, बैकअप फॉरवर्ड के लिए 8.4 रिबाउंड दो असिस्ट। मिडलटन को दोस्तों 22 मिनट खेला था, तेतम 23 मिनट खेला था। अभी दोस्तों आप लोगों का डाउट होगा कि यहाँ पे बुकर को तो ओनली 9 मिनट ही क्यों खेलने के लिए मिला। दोस्तों उसका फाउल ट्रबल था, फिफ्थ फाउल उसने कमिट कर लिया था, इसकी वजह से दोस्तों वो कम समय मिला था। यूएसए की दोस्तों बात की जाए तब ईरान के बीच मैच हुआ था, तब दोस्तों ऑलमोस्ट यार बहुत ही सारे खिलाड़ी खेले थे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम, और बात की जाए तो अच्छा खासा काम भी उसने किया था, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लाइनअप स्टेट वगैरह जानना है और बात की जाए तो स्कोर का भी इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जहाँ पे दोस्तों dream11 team आपको अपडेट मिल जाएंगी बिल्कुल ही फ्री में। बास्केटबॉल हो, कबड्डी हो, क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, यहाँ पे सारा का सारा आपको कवर करते हैं हम। तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको जाना है, हमारा टेलीग्राम चैनल की आपको लिंक मिलेगी, ठीक है। बहुत ही दोस्तों ईजी है, तो ज्वाइन ज़रूर करिए। अरे ख़ास बात यह है कि दोस्तों बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो ज़रूर से ज़रूर दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, आपको अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स अभी dream11 team के बारे में हम बात करें तो दोस्तों जो सेफ सेफ पिक है उसको ले लेंगे। रूबियो है, जो हॉलीडे है, केविन डुरांट है। और सेंटर की बात करूँ तो सेंटर में दोस्तों सबसे पहले तीन खिलाड़ी आपके लिए चाहिए। अडेबायो को दोस्तों मैं सजेस्ट नहीं करूँगा। पोल गसोल है तो ट्वेल्व क्रेडिट है, लेकिन दोस्तों कभी कभी प्रोडक्टिव कर जाता है, लेकिन उससे पहले जो बार गसोल बारह क्रेडिट का है वो मेरे ख्याल से अच्छा होगा, क्योंकि वो ज़्यादा समय खेलता है पोल गसोल से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ड्रीमोन गेन काफ़ी कम क्रेडिट का है, लेकिन उससे पहले दोस्तों गसोल और पोल गसोल को सजेस्ट करूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है जैसन तैतम, जैसन तैतम दो गेम से अच्छा खेल रहा है, तेरह क्रेडिट है, आप ले सकते हो। लेकिन याद रखना अगर जैसन तैतम से पहले आपको लिलार्ड लेना है तो वो दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए नंबर वन पिक है इस मैच के लिए, डेमियन लिलार्ड, ये आपको याद रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लविन के बारे में ऑलरेडी मैंने बता दिया है। जहाँ पे डेविन बुकर की बात करूँ तो दोस्तों मैं डेविन बुकर को लेने वाला हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें तो मिडलटन को पिछले गेम में 22 मिनट खेलने के लिए मौका मिला था, लेकिन वो भी कुछ कर नहीं पाया था। अबाल्डे डीएच को दोस्तों पिछले मैच की तरह इस बार भी अगर अच्छा सा टाइम मिले तो अच्छा होगा, तो इसलिए मैं उसको ले रहा हूँ। उसके थर्टी फोर हमारे पास क्रेडिट बचे हैं, हमें लेना है सेंटर में। सेंटर में दोस्तों मैं मार्क गसोल को लेने वाला हूँ। उसके बाद 22 क्रेडिट बचे हैं, तो 22 क्रेडिट में दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, तैतम को ले सकते हैं या लिलार्ड को ले सकते हैं, दोनों में से किसी को भी आप चाहे तो ले सकते हो। आप देख सकते हो आपके पास क्रेडिट अवेलेबल है, तैतम लीजिए, लविन लीजिए, लिलार्ड लीजिए, तीन प्लेयर्स आपके पास दोस्तों अवेलेबल है, ठीक है। जहाँ पे दोस्तों एक बात करें एक अटैकिंग प्लेयर्स की और एक डिफेंसिव प्लेयर्स की जो रिबाउंड भी अच्छी तरीके से लेता है, तो दोस्तों तैतम यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा आप वो चुनिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि थ्री पॉइंटर शूटर है, असिस्ट अच्छा करेगा, तो दो खिलाड़ी है, लिलार्ड है और दोस्तों उसमें भी लविन है, ठीक है। जहाँ पे लिलार्ड को मैं पहले सजेस्ट करूँगा लविन से। तो बाकी तो दोस्तों यहाँ पे लास्ट पिक आपके यहाँ पे जो है चूज़ करनी है। स्टार्टिंग लाइनअप के मुताबिक हम फाइनल टीम के बारे में आपको dream11 पे सॉरी दोस्तों टेलीग्राम चैनल पे बताएंगे, तो ज्वाइन जरूर कर लेना टेलीग्राम चैनल, Flame Sports दोस्तों नाम रहेगा।
जहाँ पे दोस्तों प्रीव्यू आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। स्टार प्लेयर की बात करूँ तो स्टार प्लेयर के लिए दोस्तों दो ऑप्शन रहेंगे, केविन डुरांट रहेगा और रिकी रूबियो रहेगा। दोनों में से किसी को भी आप स्टार प्लेयर रख सकते हो, आप वाइस कैप्टन रख सकते हो। I hope आप समझ गए होंगे। तो बाकी तो दोस्तों ट्रंप कार्ड पिक लिलार्ड है, जहाँ पे दोस्तों ई एस पी यानी कि स्पेन की बात करो तो दोस्तों आप रख सकते हो रूडी फर्नांडिस को, एक काफ़ी अच्छी पिक है दोस्तों। विक्टर क्लेवर ने एक आध मैचेस दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से खेला था, तो हो सकता है नेक्स्ट मैचेस भी अच्छी तरीके से खेला, तो इसको भी एक दो टीमें ज़रूर ट्राई करें। तो बाकी अपडेट आपको मिल जाएगा। Bye friends, Hare Krishna, take care.